नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Bundelkhand wifi study में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं लेखपाल gk का सातवां पार्ट, जिसमें मैंने 20 क्वेश्चन कवर किए हुए हैं और आपके इन 20 क्वेश्चनों में कम से कम 200 क्वेश्चन तैयार किए जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और जो व्यक्ति चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह की वीडियो अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन उसके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या दिए है, सिम का पूर्ण रूप क्या है? तो सिम का पूर्ण रूप क्या होता है? Subscriber identity module. Option number C हमारा करेक्ट होगा, सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल होता है सिम का पूर्ण रूप। यदि यार बात करें कि और कौन से पूर्ण रूप पूछे जाते हैं, फुल फॉर्म कौन कौन से पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है जो, तो लेजर का पूछा जाता है। आप याद रखेंगे लेजर का फुल फॉर्म क्या होता है। तो लेजर का फुल फॉर्म होता है light application by stimulated emission of radiation. आप याद रखेंगे light application by stimulated emission of radiation laser का फुल फॉर्म होता है। और कौन सा पूछा जाता है? तो नेफा का पूछा जाता है। आप नेफा का याद रखेंगे। नेफा का फुल फॉर्म क्या होता है? एन ई एफ ए। तो नेफा का फुल फॉर्म होता है North East Frontier Agency. North East Frontier Agency होता है नेफा का फुल फॉर्म। और कौन सा पूछा जाता है? तो एन एस एस ओ का पूछा जाता है। एन एस एस ओ का फुल फॉर्म पूछा जाता है। एन एस एस ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? National sample survey organisation. National sample survey organisation होता है एन एस एस ओ का फुल फॉर्म। और कौन सा पूछा जाता है? तो ओपेक का पूछा जाता है। आप ओपेक का भी फुल फॉर्म याद रखेंगे। ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? Organisation of petroleum exporting countries. याद रखेंगे आप, organisation of petroleum exporting countries होता है ओपेक का फुल फॉर्म। यदि यार बात करें एनसीईआरटी की, तो एनसीईआरटी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। तो एनसीईआरटी का फुल फॉर्म भी आप याद रखेंगे, National Council of Education Research and Training. क्या होता है? National Council of Education Research and Training होता है एनसीईआरटी का फुल फॉर्म, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या दिए, सन 1970 नहीं 1927 होगा। सन 1927 में ब्रिटिश सरकार द्वारा नियुक्त साइमन कमीशन का सरकारी नाम क्या था? तो 1927 में ब्रिटिश सरकार द्वारा नियुक्त साइमन कमीशन का सरकारी नाम था Indian Statutory Commission. Indian Statutory Commission, option number B हमारा करेक्ट होगा। यदि बात करें इससे संबंधित और कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं, साइमन कमीशन से। तो सबसे पहले साइमन कमीशन का गठन की बात करें यदि तो साइमन कमीशन का गठन 8 नवंबर 1927 को हुआ था। 8 नवंबर 1927 को इंग्लैंड में साइमन कमीशन का गठन हुआ था। और यदि ये बात करें कि इसके अध्यक्ष कौन थे, तो इसके अध्यक्ष थे, साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे sir John sir John Simon sir John Simon इसके अध्यक्ष थे। और सर जॉन साइमन सहित कुल सात सदस्यीय टीम थी, मतलब छह सदस्य और थे सर जॉन साइमन के साथ में। और इसमें सबसे बड़ी बात यह थी, इसका विरोध क्यों किया गया इंडिया में, क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, कोई भी भारतीय सदस्य इसमें साइमन कमीशन में शामिल नहीं किया गया था। और इसे यदि यार बात करें साइमन कमीशन को और किस नाम से जाना जाता है, तो साइमन कमीशन को व्हाइट मैन कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, व्हाइट मैन कमीशन के नाम से जाना जाता है साइमन कमीशन को। और 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया, मतलब बम्बई पहुंचा था। आप याद रखेंगे कब, 3 फरवरी 1928 को ये भारत आया, मतलब मुंबई में पहुंचा था 3 फरवरी 1928 को। और 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करते हुए क्या हुआ कि लाला लाजपत राय पर पुलिस की लाठी पड़ी, मतलब लाठी चार्ज हुआ उनके ऊपर। 30 अक्टूबर 1928 को लाठी चार्ज हुआ उनके ऊपर। और इसके बाद में क्या हुआ, कुछ दिनों बाद लगभग एक माह बाद लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। और साइमन कमीशन की रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है एक बार। तो साइमन कमीशन की रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी 1930 में, आप इसे याद रखेंगे, 1930 में साइमन कमीशन की रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third क्या दिए, चट्टान काट कर बनाया हुआ कैलाश का सुप्रसिद्ध मंदिर निम्नलिखित स्थान पर है। तो किस स्थान पर है कैलाश का सुप्रसिद्ध मंदिर, तो ये है एलोरा में। आप याद रखेंगे एलोरा में है कैलाश मंदिर। यदि यार बात करें और कौन से जो पूछे जाते हैं स्थान, कौन स्थान किस जगह है, तो जैसे आप याद रखेंगे आराम बाग पूछा गया है, तो आराम बाग कहाँ पर है, आगरा में। आप याद रखेंगे आगरा में है आराम बाग। यदि यार बात करें और कौन से पूछा जाता है, तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर पूछा जाता है, तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर है, माउंट आबू में। आप याद रखेंगे माउंट आबू में है दिलवाड़ा का जैन मंदिर। यदि यार बात करें कि हजरत बल मस्जिद कहाँ पर है, हजरत बल मस्जिद भी पूछी जाती है, जो कहाँ पर है, श्रीनगर में। श्रीनगर में हजरत बल मस्जिद, आप इसे याद रखेंगे। यदि यार बात करें और कौन सा पूछा जाता है, तो चौसठ योगिनी मंदिर भी पूछा जाता है। चौसठ, ये क्वेश्चन आपको बुकों में पढ़ने के लिए बहुत कम मिलेंगे, पर लेकिन ये पूछे जाते हैं। तो जैसे कौन सा, चौसठ योगिनी मंदिर, तो चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ पर है, खजुराहो में है। आप याद रखेंगे खजुराहो में है चौसठ योगिनी मंदिर। और लक्ष्मण झूला कहाँ पर है? लक्ष्मण झूला पूछा जाता है, तो लक्ष्मण झूला कहाँ पर है? ऋषिकेश में। आप याद रखेंगे ऋषिकेश में है लक्ष्मण झूला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Question number four क्या दी है? जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के लिए निम्नलिखित किस व्यक्ति ने इंग्लैंड में जाकर जनरल डायर को गोली मारकर हत्या कर दी? तो किसने की थी? तो ऊधम सिंह ने की थी। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट होगा, ऊधम सिंह ने। ऊधम सिंह ने क्या किया था कि जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के लिए इंग्लैंड जाकर के इंग्लैंड में जनरल डायर, डायर को गोली मारी थी। अब यदि यार बात करें कि जलियांवाला बाग हत्याकांड से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सबसे पहली बात कि 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल आप याद रखेंगे, 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। कहाँ पर? अमृतसर में हुआ था जलियांवाला बाग हत्या। ये सब पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ, अमृतसर में कब हुआ, तो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। और उस दिन क्या हो रहा था कि उस दिन जलियांवाला बाग हत्याकांड में जो डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की जो गिरफ्तारी हुई थी, उस गिरफ्तारी के तहत महासभा चल रही थी। क्या आप याद रखेंगे, सतपाल, डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किच किचलू, सैफुद्दीन किचलू के गिरफ्तारी पर वहां पर महासभा चल रही थी। और जलियांवाला बाग हत्याकांड में जो एक भारतीय ने क्या किया था, अंग्रेजों का साथ दिया था। तो किस भारतीय ने अंग्रेजों का साथ दिया था, आप उनका नाम याद रखेंगे, हंसराज ने। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस भारतीय ने जलियांवाला बाग हत्याकांड में अंग्रेजों की मदद की थी, तो किसने की थी, हंसराज ने। आप इसे याद रखेंगे। और कौन से क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, तो इस कांड के विरोध में क्या हुआ था कि शंकरन नारा नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था। शंकरन नायर ने क्या किया था कि वायसराय की कार्यकारिणी से परिषद से क्या किया, अपना इस्तीफा दे दिया था। और इस कांड के विरोध में गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि वापस कर दी थी। आप ये याद रखेंगे, कैसर ए हिंद की उपाधि क्या की थी, गांधी जी ने त्याग दी थी। और जमनालाल बजाज ने क्या किया, जमनालाल बजाज ने क्या किया था, इन्होंने भी अपनी जो उन्हें उपाधि दी गई थी राय बहादुर की, तो राय बहादुर की उपाधि इन्होंने क्या की, त्याग दी थी। और रविंद्रनाथ टैगोर ने क्या किया कि सर की उपाधि त्याग दी थी। रविंद्रनाथ टैगोर को सर की उपाधि दी गई थी, तो इन्होंने क्या किया, जलियांवाला बाग हत्याकांड में सर की उपाधि त्याग दी थी। और इस कांड की जांच के लिए क्या किया गया कि सरकार ने 19 अक्टूबर 19 अक्टूबर 1919 को क्या किया, हंटर आयोग का गठन किया। हंटर आयोग का गठन किया और इसमें क्या हुआ था कि ये कुल आठ सदस्यीय टीम थी जिसमें पांच अंग्रेज थे और तीन भारतीय थे। ये हंटर आयोग की स्थापना की गई जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए, जिसमें आठ सदस्यीय टीम थी और उसमें पांच अंग्रेज थे और तीन भारतीय थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। जो भी मैं आपको जानकारी दे रहा हूं आप इसे याद रखिए, और यदि यार एक बार में आप पूरा वीडियो नहीं समझ पाते तो वीडियो को दो बार देखिए, आपको पूरा पूरा समझ में आ जाएगा जो भी मैंने आपको बताया है। और ये सारे क्वेश्चन पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना निम्नलिखित में से की जाती है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो तुलना है तो वो किससे की जाती है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना बिस्मार्क से की जाती है। अब बिस्मार्क से क्यों की जाती है, क्योंकि विश्व का जो लौह पुरुष है तो वो किसे कहा जाता है, बिस्मार्क को कहा जाता है। और जो भारत का लौह पुरुष है तो वो किसे कहा जाता है, पटेल जी को कहा जाता है। इसी वजह से पटेल जी की तुलना बिस्मार्क से की जाती है। और इनको क्या कहा जाता है, पटेल जी को भारत का बिस्मार्क या भारत का लौह पुरुष भी इन्हें कहा जाता है। और यदि यार बात करें कि वल्लभ भाई वो जो बिस्मार्क हैं तो ये बिस्मार्क क्या है कि ये जर्मनी के एकीकरण के लिए रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी इन्होंने, बिस्मार्क ने। बिस्मार्क ने क्या किया कि जर्मनी के एकीकरण के लिए आप याद रखेंगे लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी किसने, बिस्मार्क ने। यदि यार बात करें और कि भारत के एकीकरण किसने किया, तो भारत के एकीकरण किया था पटेल जी ने, वल्लभ भाई पटेल जी ने भारत का एकीकरण किया था। यदि यार बात करें कि जो मेजनी था, मेजनी जो ये विकल्प ऑप्शन नंबर ए में दिए, तो मेजनी जो था तो ये क्या था कि इटली का पैगंबर था। इसे क्या कहा जाता था, मेजनी को इटली का पैगंबर कहा जाता है। यदि यार बात करें कैवूर की, कैवूर की बात करें तो इनको क्या कहा जाता था, इटली का राजनीतिज्ञ कहा जाता था। कैवूर को क्या कहा जाता था, इटली का राजनीतिज्ञ कहा जाता था। यदि यार बात करें गैरीबाल्डी की, तो गैरीबाल्डी को इटली की तलवार कहा जाता था। क्या कहा जाता था, इटली की तलवार कहा जाता था गैरीबाल्डी को। ये तीनों इटली से संबंधित हैं, आप इन्हें याद रखेंगे, ये बहुत ज्यादा पूछे भी जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six क्या दिए, किस देश को पैगोडा की भूमि कहा जाता है? तो किस देश को पैगोडा की भूमि कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, म्यांमार को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, म्यांमार को कहा जाता है पैगोडा की भूमि। और यदि यार बात करें कि उप के, किस देश को किस उपनाम से जाना जाता है, तो आप कुछ जो मैं बता रहा हूँ आप उन्हें याद रखेंगे, जो पेपर में पूछे भी जाते हैं कि सफ़ेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है, सफ़ेद हाथियों का देश कहा जाता है, आप याद रखेंगे थाईलैंड को। थाईलैंड को सफ़ेद हाथियों का देश कहा जाता है। यदि यार बात करें हाथियों का देश किसे कहा जाता है? तो हाथियों का देश आप याद रखेंगे लाओस को कहा जाता है। लाओस को हाथियों का देश कहा जाता है। यदि बात करें कि लिली का देश किसे कहा जाता है तो कनाडा को, कनाडा को लिली का देश कहा जाता है, आप इसे याद रखेंगे। यदि यार बात करें कि पवित्र पर्वत, पवित्र पर्वत के नाम से किसे जाना जाता है? फ्यूजियामा को, फ्यूजियामा को जाना जाता है पवित्र पर्वत के नाम से, आप इसे याद रखेंगे। यदि यार बात करें कि पूर्व का मोती किसे कहा जाता है तो पूर्व का मोती आप याद रखेंगे सिंगापुर को कहा जाता है। किसे? सिंगापुर को पूर्व का मोती कहा जाता है। यदि यार और बात करें कि इंटेलिजेंट मतलब एंटीलीज का मोती, एंटीलीज, एंटीलीज का मोती किसे कहा जाता है? तो एंटीलीज का मोती क्यूबा को कहा जाता है। क्यूबा को एंटीलीज का मोती कहा जाता है। चीनी का कटोरा भी क्यूबू, क्यूबा को कहा जाता है, आप याद रखेंगे चीनी का कटोरा भी क्यूबा को कहा जाता है। यदि बात करें हजारों झील की भूमि, हजारों झील की भूमि किसे कहा जाता है? तो फिनलैंड को, फिनलैंड को कहा कहा जाता है? हजारों झीलों की भूमि के नाम से जाना जाता है फिनलैंड को। यदि बात करें कि उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है तो उगते हुए सूर्य का देश ये तो सबको ही जानता है, जापान को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7 क्या दिए, निम्नलिखित में से राज्यों की कौन सी जोड़ी ऐसी है जिसकी सीमाएं नेपाल और भूटान दोनों से मिलती हैं? तो किस राज्य की है सीमाएं जो नेपाल और भूटान दोनों से मिलती हैं? तो हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सिक्किम और पश्चिम बंगाल। सिक्किम और पश्चिम बंगाल की सीमाएं नेपाल से भी लगती हैं और भूटान से भी लगती हैं, दोनों देशों से लगती हैं सिक्किम और पश्चिम बंगाल की सीमाएं। यदि यार बात करें कि और जो हमारे पड़ोसी देश हैं तो उनसे लगने वाली सीमाओं के राज्यों के नाम यदि यार जानें तो जैसे आप याद रखना कि पाकिस्तान से की सीमा से लगने वाले राज्य कौन कौन से हैं जो पूछे जाते हैं पेपर में, तो जम्मू कश्मीर है जिसे जेके जेके हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, पंजाब है, पंजाब है और राजस्थान है, राजस्थान है आप याद रखेंगे, और इसके बाद गुजरात है, राजस्थान है, गुजरात है और पंजाब है। ये चार स्टेट क्या है पश्चिम वो पाकिस्तान से की सीमा से लगते हैं। यदि ये बात करें म्यांमार से, म्यांमार से पूछा जाता है म्यांमार की सीमा से लगने वाले राज्य कौन कौन से हैं, तो म्यांमार की सीमा से आप याद रखना अरुणाचल प्रदेश लगता है, नागालैंड लगता है और मणिपुर लगता है और मिजोरम लगता है, मणिपुर लगता है और मिजोरम लगता है। ये क्या है, म्यांमार की सीमा से लगे हुए चारों स्टेट है। यदि यार बात करें बांग्लादेश से लगने वाले कौन कौन से, तो बांग्लादेश से की सीमा से लगने वाले राज्यों की संख्या 5 है। कौन कौन से है आप याद रखना, मिजोरम हो गया, मिजोरम बांग्लादेश की सीमा से लगता है, त्रिपुरा बांग्लादेश की सीमा से लगता है, असम बांग्लादेश की सीमा से लगता है, मेघालय लगता है, मेघालय और पश्चिम बंगाल। मेघालय और पश्चिम बंगाल, ये पांचों स्टेट क्या है, बांग्लादेश की सीमा से लगते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या दिए, कालाहारी रेगिस्तान निम्नलिखित देश में है। तो कालाहारी रेगिस्तान किस देश में है? तो कालाहारी रेगिस्तान है बोत्सवाना में। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है, बोत्सवाना में है। आप और भी मरुस्थल याद रखेंगे जो पेपर में पूछे जाते हैं। आटाकामा, आटाकामा पूछा जाता है। आटाकामा कहाँ पर है? आटाकामा उत्तरी चिली में। आप याद रखेंगे कहाँ पर है, उत्तरी चिली में है आटाकामा मरुस्थल। यदि यार बात करें गोबी की, गोबी मरुस्थल कहाँ पर है? तो गोबी मरुस्थल है मंगोलिया एवं चीन में। मंगोलिया और चीन में है गोबी मरुस्थल। यदि यार बात करें सोमाली की, सोमाली मरुस्थल कहाँ पर है? तो सोमाली आप याद रखेंगे सोमालिया में है। कहाँ पर है? सोमालिया में है सोमाली मरुस्थल, जिसे सोमाली के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है? सोमालिया में। यदि यार बात करें थार मरुस्थल की, थार मरुस्थल भी पूछा जाता है बहुत ज्यादा। थार मरुस्थल एक तो सबसे पहली बात उत्तर पश्चिम भारत एवं पाकिस्तान दोनों जगह है। कहाँ पर? उत्तर पश्चिम भारत में पड़ता है और पाकिस्तान में पड़ता है थार का मरुस्थल। यदि यार बात करें कि कजीकुलम, कजीकुलम मरुस्थल कहाँ पर है? तो कजीकुलम मरुस्थल है उज्बेकिस्तान में। उज्बेकिस्तान में है कजीकुलम मरुस्थल, आप याद रखेंगे। और एक और पूछा जाता है मोजाब, मोजाब मरुस्थल पूछा जाता है कहाँ पर है? मोजाब। तो मोजाब आप याद रखेंगे कि ये कहाँ पर है? दक्षिणी कैलिफोर्निया में, दक्षिणी कैलिफोर्निया में मोजाब मरुस्थल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिए, स्टैगफ्लेशन शब्द का क्या अर्थ है? तो स्टैगफ्लेशन शब्द का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है, उच्च बेरोजगारी तथा उपभोक्ता मांग में अंतर न होने के साथ साथ उच्च स्फीति दर। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। और यदि यार बात करें कि जो मुद्रा स्फीति है तो मुद्रा स्फीति से बाजार की वस्तुओं पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो मुद्रा स्फीति से आप याद रखेंगे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाजार की वस्तुएं क्या होता है, महंगी हो जाती हैं। सबसे पहली बात ये याद रखेंगे क्या हो जाती है, महंगी हो जाती है मुद्रा स्फीति से बाजार की वस्तुएं। और सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? विमुद्रीकरण। विमुद्रीकरण कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है, तो उसे क्या कहते हैं, विमुद्रीकरण कहा जाता है। यदि यार बात करें कि मुद्रा स्फीति से लाभ किसे होता है, तो फायदा किसे होता है मुद्रा स्फीति पर, तो ऋणी को। ऋणी को क्या होता है, फायदा होता है मुद्रा स्फीति पर। यदि यार बात करें कि भारत में मुद्रा जो मापी जाती है तो किस के जरिए मापी जाती है, तो थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा। थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मुद्रा मापी जाती है इंडिया में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ten. Question number ten क्या दिए, संसद में विधेयक आमतौर में इस समय पेश किए जाते हैं। तो किस समय पेश किया जाता है संसद में विधेयक? तो विधेयक पेश करने के समय होता है भोजनावकाश के तुरंत बाद। कब? भोजनावकाश के तुरंत बाद पेश किया जाता है विधेयक को। अब बात कर लेते हैं इससे संबंधित कुछ चीजों के बारे में जो आपको पढ़ी भी होंगी आप लोगों ने, शून्यकाल के बारे में। शून्यकाल के बारे में जानना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन इससे बनता है। तो शून्यकाल क्या है कि संसद के दोनों सदियों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। आप याद रखेंगे क्या, संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है और यह 12 बजे से शुरू होता है और 1 बजे तक चलता है। एक घंटे का होता है, 12 बजे से शुरू होता है और 1 बजे तक चलता है, एक घंटे का समय, इसे कहा जाता है शून्यकाल। और शून्यकाल की जो शुरुआत हुई थी आप याद रखेंगे भारत से हुई है। शून्यकाल की शुरुआत कहाँ से हुई है? भारत से शून्यकाल की शुरुआत हुई है। और यदि यार बात करें कि तारांकित प्रश्न किसे कहा जाता है, तो तारांकित प्रश्न के बारे में आप याद रखेंगे कि जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है तो उसे तारांकित प्रश्न कहा जाता है। तारांकित प्रश्न का उत्तर मौखिक दिया जाता है, लिखित नहीं दिया जाता। तो ऐसे प्रश्नों को क्या कहा जाता है? तारांकित प्रश्न कहा जाता है, जिनका उत्तर सदन में क्या करते हैं, तुरंत मिलना चाहिए, तो उन्हें कहा जाता है तारांकित प्रश्न। यदि यार बात करें कि अतारांकित प्रश्न क्या होते हैं, तो अतारांकित प्रश्न क्या होते हैं कि जिनका उत्तर सदस्य मौखिक नहीं लिखित चाहता है, जिनका भी उत्तर क्या कहता है, लिखित चाहता है, तो उसे हम अतारांकित प्रश्न कहेंगे। और अतारांकित प्रश्न का उत्तर सदन में नहीं दिया जाता और तारांकित प्रश्न का उत्तर मौखिक सदन में ही दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या दिए, स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी निम्नलिखित के द्वारा दी जाती है। तो स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी किस अनुच्छेद के तहत दी जाती है? तो अनुच्छेद 19 के तहत दी जाती है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है, अनुच्छेद 19 के तहत दी जाती है स्वतंत्रता का अधिकार। यदि यार बात करें इससे संबंधित और कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इससे संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो अनुच्छेद 14 के बारे में मैंने कई बार बताया भी है कि आप याद रखेंगे कि अनुच्छेद 14 में क्या कहा गया है। तो अनुच्छेद 14 में कहा गया है विधि के समक्ष समता। विधि के समक्ष समता का उल्लेख किसमें किया गया है? अनुच्छेद 14 में किया गया है। यदि यार बात करें अनुच्छेद 15 की, तो अनुच्छेद 15 में किसका जिक्र किया गया है? तो धर्म, मूल जाति, लिंग या जन्म के आधार पर विभेद का प्रतिबंध किया गया अनुच्छेद 15 में। यदि यार बात करें अनुच्छेद 16 की, तो अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन के विषय में बात की गई। किसे? लोक नियोजन के विषय में बात की गई है अनुच्छेद 16 में। यदि यार बात करें अनुच्छेद 17 की, अनुच्छेद 17 की बात करें तो अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता का अंत किसमें लिखित किया गया? अनुच्छेद 17 में किया गया। यदि बात करें अनुच्छेद 18 की, तो अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत दिया गया है। क्या? उपाधियों का अंत। यदि यार बात करें अनुच्छेद 20 की, तो अनुच्छेद 20 में अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण दिया गया अनुच्छेद 20 में। यदि यार बात करें अनुच्छेद 21 की, तो अनुच्छेद 21 में प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 21 में। यदि यार बात करें अनुच्छेद 22 की, जो ये पूछे जाते हैं बहुत ज्यादा, तो अनुच्छेद 22 में क्या कहा गया कि कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और विरोध के से संरक्षण के बारे में अनुच्छेद 22 में बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 क्या दिए, कौन सा निर्देशक सिद्धांत मूल संविधान में शामिल नहीं किया गया था किंतु बयालीसवें संशोधन द्वारा शामिल किया गया? तो किसको शामिल किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा? तो मुफ्त कानूनी सहायता उपलब्ध कराने के लिए प्रावधान किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अब यदि बात करें बयालीसवें संविधान संशोधन से संबंधित क्वेश्चन जो भी पूछे जाते हैं, तो बयालीसवां संविधान संशोधन आप पहले याद रखेंगे 1976 में हुआ, 1976 में और हुआ था। और क्या किया गया कि स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर मूल कर्तव्यों को इसमें जोड़ा गया था। कब? स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर मूल कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया, जिनको अनुच्छेद इक्यावन के का में रखा गया, अनुच्छेद इक्यावन के का में रखा गया इनको। अब यदि यार बात करें कि मूल कर्तव्यों को कहाँ से लिया गया, तो मूल कर्तव्यों को रूस के संविधान से लिया गया, आप इसे भी याद रखेंगे। और बयालीसवें संविधान संशोधन में क्या किया गया कि लोकसभा और विधानसभा की अवधि जो थी वो उनका कार्यकाल पाँच वर्ष से बढ़ा करके छह वर्ष कर दिया गया था। क्या किया गया था? छह वर्ष कर दिया गया था। बयालीसवें संविधान संशोधन में पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया। और इसके बाद में चौवालीसवें संविधान संशोधन में पुनः उसे छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया था और बयालीसवें संविधान संशोधन में बढ़ा दिया गया। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, लोअर पीसीएस में एक बार पूछा जा चुका है कि किस संविधान संशोधन में विधानसभा का कार्यकाल पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष किया गया था। अब यदि यार बात करें और बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ तो इसके द्वारा संविधान को न्यायिक परीक्षण से मुक्त कर दिया गया था। क्या किया गया था? न्यायिक परीक्षण से मुक्त कर दिया गया था भारतीय बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या दिए, भारत के महालेखा परीक्षक और लेखा नियंत्रण निम्नलिखित के लिए मुख्य लेखाकार और लेखा परीक्षक के रूप में कार्य करते हैं। तो इसके कौन सा विकल्प सही होगा? ऑप्शन नंबर राज्य और संघ दोनों के लिए करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी राज्य और संघ दोनों के लिए करते हैं। अब यदि यार बात करें इससे संबंधित और कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति सबसे पहली बात पूछी जाती है, तो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति के द्वारा भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है। और इसका जो कार्यकाल होता है वो कितना होता है? जिस दिन से वो पद ग्रहण करेगा उससे छह वर्ष या तो फिर पैंसठ वर्ष की उम्र तक, पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी उसका पहले पूर्ण हो जाएगा उसी के तहत उसे क्या किया जाएगा, पद से इस्तीफा देना पड़ेगा, हटना पड़ेगा। और यदि यार बात करें कि यह सेवानिवृत्ति के पश्चात भारत सरकार के अधीन कोई भी पद धारण नहीं करता। जब भी यह सेवानिवृत्ति इसकी होगी तो ये किसी भी पद को धारण नहीं करता कर सकता। और नियंत्रक महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है, आप इसे भी याद रखेंगे, नियंत्रक महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है। और भारत तथा प्रत्येक राज्य एवं प्रत्येक संघ, प्रत्येक राज्य और प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र की संचय निधि के लिए किए गए सभी व्यय का जो व्यय किए जाते हैं उसका निरीक्षण कौन करता है? तो नियंत्रक महालेखा परीक्षक करता है। कौन करता है? नियंत्रक महालेखा परीक्षक करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या दिए, इंद्र नाम है, तो इंद्र किसका नाम है? तो इंद्र जो नाम दिया गया तो वो दिया गया रडार का, रडार का नाम दिया गया इंद्र। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है। और यदि यार बात करें जैसे वो प्रक्षेपास्त्रों की, तो जो पृथ्वी है तो पृथ्वी कैसा प्रक्षेपास्त्र है पूछा जाता है, तो ये सतह से सतह में मार करने वाला, सतह से सतह में कम दूरी तक मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। यदि यार बात करें अग्नि की, अग्नि पूछा जाता है तो अग्नि क्या कर, ये सतह से सतह में मध्यम दूरी का होता है। क्या? सतह से सतह में मार करने वाला मध्यम दूरी का प्रक्षेपास्त्र है। यदि यार बात करें आकाश की, आकाश को पूछा जाता है तो आकाश की, तो ये क्या करता है, सतह से सतह से हवा में, सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है आकाश। यदि यार बात करें त्रिशूल की, तो जो त्रिशूल है तो ये सतह से हवा में कम दूरी पर मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है त्रिशूल। और यदि यार बात करें नाग की, नाग पूछा जाता है तो नाग क्या है, यह एक टैंक भेदी टैंक भेदी प्रक्षेपास्त्र है नाग। यदि यार बात करें अस्त्र की, अस्त्र पूछा जाता है तो अस्त्र क्या है, ये हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है अस्त्र, ये हवा से हवा में मार करने वाला है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या दिए, ओलंपिक खेलों के झंडे में हरा वृत्त किस महाद्वीप का प्रतीक है? तो हरा वृत्त किस महाद्वीप का प्रतीक होता है? तो यह है ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक है हरा वृत्त। यदि यार बात करें और कौन से जो वृत्त है तो वो किस कलर का वृत्त किस महाद्वीप को प्रदर्शित करता है? तो नीला जो होता है तो नीला ये क्या करता है? यूरोप को प्रदर्शित करता है, यूरोप को प्रदर्शित करता है नीला वृत्त। यदि यार बात करें कि लाल वृत्त किसको प्रदर्शित करता है तो लाल वृत्त करता है अमेरिका को, अमेरिका को करता है लाल वृत्त। और यदि यार बात करें कि पीला किसे करता है तो पीला जो वृत्त होता है तो वो करता है एशिया को, एशिया को करता है पीला। और काला करता है किसे? अफ्रीका को। आप याद रखेंगे काला वृत्त किसे प्रदर्शित करता है? अफ्रीका को, अफ्रीका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है? सम्राट अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किसको जरी कमल की कलम की जरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी? तो किसे दी थी अकबर ने जरी कलम की उपाधि? तो ये दी थी ऑप्शन नंबर हमारा मोहम्मद हुसैन को, सी सही है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, मोहम्मद हुसैन को दी थी जरी कलम की उपाधि अकबर ने। और अकबर द्वारा किसे क्या उपाधि दी गई? तो आप याद रखना कि सीरी कलम की उपाधि, यदि यार बात करें कि सीरी कलम की उपाधि किसे दी थी, ये तो हो गया जरी कलम, जरी कलम की उपाधि किसे दी थी? मोहम्मद हुसैन को। और सीरी कलम की उपाधि दी थी अब्दुल समद को, अब्दुल समद को दी थी सीरी कलम की उपाधि। यदि यार बात करें कि कवि प्रिय की उपाधि किसे दी थी? कवि प्रिय, कवि प्रिय की उपाधि दी थी अकबर ने बीरबल को, बीरबल को दी थी कवि प्रिय की उपाधि। यदि यार बात करें कि महापात्र की उपाधि किसे दी थी अकबर ने? महापात्र, ये पूछे जाते हैं, जो भी मैं बता रहा हूँ ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। महापात्र की उपाधि अकबर ने दी थी नरहरि को, नरहरि को महापात्र की उपाधि दी थी। और तानसेन की बात करें कि तानसेन को किसकी उपाधि दी गई थी? तानसेन, तानसेन को दी थी अकबर ने कंठाभरण वाणी विलास, कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी तानसेन को अकबर ने। और यदि यार बात करें कि जगत गुरु की उपाधि कैसे दी थी? जगत गुरु, जगत गुरु की उपाधि दी थी अकबर ने हरि विजय सिंह सूरी को, हरि विजय सिंह सूरी को दी थी जगत गुरु की उपाधि अकबर ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, कौन सा ग्रंथ सम्राट हर्ष की रचना नहीं है? तो कौन सा ग्रंथ है जो सम्राट हर्ष के द्वारा नहीं लिखा गया? तो सबसे पहली बात तो रत्नावली आगे हर्ष ने लिखी, नागानंद भी हर्ष ने लिखी, प्रियदर्शिका भी हर्ष ने लिखी, पर लेकिन लीलावती नहीं लिखी। और लीलावती किसने लिखी थी? भास्कराचार्य ने, जो बीज गणित से संबंधित है। लीलावती क्वेश्चन भी मतलब पुस्तक के बारे में भी बहुत पूछा जाता है। तो लीलावती किसने लिखी थी? भास्कराचार्य ने लिखी थी। आप याद रखेंगे भास्करा भास्कराचार्य ने लिखी थी और ये बीज गणित से संबंधित है। इसका संबंध भी पूछा जाता है कि लीलावती पुस्तक का संबंध किस विषय से, तो गणित से हो और गणित में किस गणित से है, तो बीज गणित से। अगला यदि यार बात करें और जो उसके बारे में पूछा जाता है ह्वेनसांग के बारे में कि ह्वेनसांग भारत कब आया था चीन यात्री, तो वो इसी हर्ष के समय में आया था, सम्राट हर्ष के समय में ही ह्वेनसांग आया था। और हर्ष को और किस नाम से जाना जाता है, तो आप याद रखना शिलादित्य के नाम से जाना जाता है हर्ष को, शिलादित्य के नाम से जाना जाता है हर्ष को। यदि यार बात करें कि हर्षवर्धन को और किस नाम से जाता है जाना जाता है, तो इसे द्वितीय अकबर भी कहा जाता है हर्ष को, द्वितीय अकबर, द्वितीय अकबर के नाम से भी जाना जाता है हर्ष को। आप इसे भी याद रखेंगे कि द्वितीय अकबर किसे कहा जाता है, तो हर्ष को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, किस वंश के शासकों को हूणों के आक्रमण का सामना करना पड़ा था? तो किस वंश के शासकों ने हूणों के आक्रमण का सामना किया था? तो गुप्त वंश के शासकों ने, गुप्त वंश के शासकों ने क्या किया था, हूणों के, के आक्रमण का सामना किया था। यदि यार बात करें और इससे कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सबसे पहली बात, जो हूणों का आक्रमण हुआ तो वो गुप्तकालीन शासक स्कंद गुप्त के समय में हुआ था। कब हुआ था? स्कंद गुप्त के समय में हुआ था। और इसमें स्कंद गुप्त क्या रहा था, विजयी रहा था, स्कंद गुप्त की विजय हुई थी। और यदि यार बात करें कि कुमार गुप्त के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसने क्या किया था, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, कुमार गुप्त ने। जो पूछा जाता है तो किसने की थी, आप याद रखेंगे नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। और समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, समुद्रगुप्त को। और सौ युद्धों का नायक भी किसे कहा जाता है, समुद्रगुप्त को। तभी उसे क्या कहा जाता है, भारत का नेपोलियन और सौ युद्धों का नायक भी कहा जाता है किसको, समुद्रगुप्त को। आप इसे याद रखेंगे। और गुप्त शासक किसके उपासक थे, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन, किसके उपासक थे, विष्णु के उपासक थे। गुप्त जो शासक थे वो किसके उपासक थे, विष्णु के। और मंदिर बनाने की जो जो प्रचलन शुरू हुआ मंदिर बनाने का, तो वो गुप्त काल में ही हुआ था। कब हुआ था, गुप्त काल में ही मंदिर बनाने की कला विकसित हुई। और अंतिम गुप्त शासक के बारे में पूछा जाता है तो आप याद रखना अंतिम गुप्त शासक कौन रहा, तो विष्णु शर्मा। विष्णु शर्मा जो था वो अंतिम गुप्त शासक था, आप इसे याद रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ हुई? तो शेरशाह सूरी की मृत्यु यही कालिंजर में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है, कालिंजर में शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई। अब शेरशाह सूरी से संबंधित क्वेश्चन, तो जो शेरशाह सूरी है तो ये बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध जो हुमायूं के साथ में 1540 में हुआ, तो इस युद्ध को जीतने के बाद में शेरशाह सूरी क्या हुआ, दिल्ली की गद्दी पर बैठा। कब बन बैठा, 1540 में बिलग्राम या कन्नौज के युद्ध पर हुमायूं को हरा करके दिल्ली की गद्दी पर बैठा शेरशाह सूरी।
1540 में। और शेर शाह सूरी की मृत्यु कब हुई? तो 22 मई और 1945 को, 22 मई 1945 को इसकी मृत्यु हो गई शेर शाह सूरी की। और मृत्यु के समय वह क्या कर रहा था कि उक्का नामक, ये पूछा जाता है क्या, उक्का नामक अग्नेयास्त्र चला रहा था, उक्का नामक अग्नेयास्त्र चला रहा था। तो कालिंजर किले की दीवार में लग करके वो क्या हुआ कि जो गोला दीवार में लगा तो दीवार नहीं फूटी पर लेकिन वो स्वयं ही उसकी मृत्यु हो गई थी। और यदि यार बात करें कि कालिंजर का शासक कौन था, तो कीरत सिंह, कीरत सिंह शासक था कालिंजर का, जब इसने शेर शाह सूरी ने उस पर आक्रमण किया था। और शेर शाह का मकबरा पूछा जाता है कहाँ बना है, तो सासाराम में, सासाराम में मकबरा बना है शेर शाह सूरी का। और शेर शाह का जो उत्तराधिकारी हुआ वो उसका पुत्र इस्लाम शाह हुआ, उसका शेर शाह का पुत्र इस्लाम शाह उसका उत्तराधिकारी रहा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, इस सीरीज का आखिरी क्वेश्चन है, क्या दिए सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के पश्चात गांधी जी ने किस कार्यक्रम को महत्व दिया था? तो किस कार्यक्रम को महत्व दिया था? तो रचनात्मक कार्यक्रम को महत्व दिया था गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के पश्चात में। यदि यार बात करें कि गांधी जी से संबंधित कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग गांधी जी के द्वारा किया गया और कब किया था उन्होंने? 1917 में। सबसे पहले 1917 में गांधी जी द्वारा सत्याग्रह का प्रयोग किया गया, वो भी 1917 में चंपारण से किया था इन्होंने। कहाँ पर? चंपारण से। और यदि यार बात करें और कौन सा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो गांधी जी ने एक अगस्त एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन की शुरुआत की। और गांधी जी ने क्या किया कि सिर्फ एक बार कांग्रेस की अध्यक्षता की है, वो भी कब? आप याद रखेंगे 1924 में बेलगांव अधिवेशन में। कब? 1924 में बेलगांव अधिवेशन में कांग्रेस की एक बार, सिर्फ और सिर्फ एक बार अध्यक्षता की है गांधी जी ने। और यदि यार बात करें गांधी जी के बारे में और कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बारह मार्च, 12 मार्च 1930 को, 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने क्या किया कि अपने 78 समर्थकों के साथ में दांडी यात्रा की शुरुआत की थी 12 मार्च 1930 को। और गांधी जी 6 अगस्त 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने क्या किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। और 1932 में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, 1932 में गांधी जी और अंबेडकर के बीच में पूना समझौता हुआ था, जिसे पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है 1932 में। और भारत छोड़ो आंदोलन 1942, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 जब शुरू हुआ तब गांधी जी ने नारा दिया था करो या मरो, करो या मरो का नारा दिया था गांधी जी ने जब क्या हुआ, उन्नीस सौ भारत छोड़ो आंदोलन 1942 शुरू हुआ, तब गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। तो ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। और जो व्यक्ति चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह की वीडियो अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन उससे मिले सबसे पहले। तो चलिए मिलते हैं अब अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।